दोस्तों नमस्कार। फसली वर्ष क्या होता है आज हम लोग ये समझेंगे, ठीक है। फसली वर्ष या इसी को कृषि वर्ष भी कहा जाता है। इस समय जो सन है वह 2022 चल रहा है, लेकिन जो वर्तमान में फसली वर्ष है वो चौदह चल रहा है। कैसे निकाला जाता है हम लोग ये भी देखेंगे। तो सबसे पहले कृषि वर्ष का मतलब समझ लीजिए। कृषि वर्ष या फसली वर्ष एक ऐसा वर्ष होता है जिसमें किसी क्षेत्र में एक साल के अंदर जितनी भी फसलें की जाती हैं उन सभी फसलों का पूर्ण रूप से मूल्यांकन किया जा सके, इस तरीके से फसली वर्ष का चयन किया जाता है। तो आप समझ गए होंगे, फसली वर्ष किसी क्षेत्र में जो भी एक वर्ष के अंतर्गत फसलें पैदा की जाती हैं, एक वर्ष के अंतर्गत आपको पता होगा कि भारत में तीन फसलें पैदा की जाती हैं। तो फसली वर्ष का चयन इस तरीके से किया गया है कि जो भी तीन फसलें भारत में पैदावार की जाती हैं एक साल के अंतर्गत, उनका पूरा का पूरा मूल्यांकन किया जा सके कि कितनी पैदावार किस फसल में हुई है साल के शुरू से साल के अंत तक, ठीक है। तो अब समझ लीजिए भारत में फसली वर्ष की शुरुआत किस महीने से मानी जाती है या किस महीने से होती है। तो भारत में फसली वर्ष की शुरुआत है वो एक जुलाई से शुरू होती है और फसली वर्ष 30 जून को समाप्त हो जाता है। तो अब ये फसली वर्ष एक जुलाई से ही क्यों शुरू माना जाता है ये भी आप समझ लीजिए। बहुत आसान है, आपको इसमें रटना कुछ नहीं है। भारत में बताइए मानसून कब आता है, भारत में मानसून कब आता है, पानी कब, बरसात कब शुरू होती है, क्योंकि जब तक बरसात नहीं होगी तब तक फसलों की पैदावार नहीं की जा सकेगी। तो आप इससे कनेक्ट करके अच्छे से याद रख सकते हैं कि भारत में जून के में जून में मानसून आता है और जून जुलाई में जब बारिश होती है तो उसी समय फसलों की बुआई की जाती है। और जो जून जुलाई में फसलें बोई जाती हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, खरीफ की फसलें। और उसके बाद ये अक्टूबर में काट ली जाती हैं, लगभग अक्टूबर नवंबर। इसके बाद रबी का मौसम आता है और इसकी बुआई अक्टूबर से लेकर मार्च तक चलती है। उसके बाद जायद की फसलें मार्च से लेकर जून तक। तो देखिए जुलाई से जब फसली वर्ष शुरू मानेंगे तो जुलाई से लेकर जून तक तीनों फसलें कंप्लीट हो जाएंगी। और इस तरीके से फसली वर्ष के आधार पर अगर गणना करेंगे तो आराम से गणना करने में आसानी होगी कि पूरे सीजन के दौरान तीनों फसलों में क्या-क्या पैदावार की गई और कितनी की गई। तो आपको ये दोनों क्वेश्चन याद रखना बड़ा आसान हो गया कि फसली वर्ष कब से कब तक चलता है और, और फसली वर्ष ये एक जुलाई से ही क्यों लिया जाता है, ठीक है। अब हम लोग इस प्रश्न पे आते हैं कि वर्तमान में चौदह सौ उनतीस फसली वर्ष चल रहा है, ये कैसे? वर्तमान में जो सन है वो चल रहा है 2022, लेकिन फसली वर्ष कौन सा चल रहा है चौदह सौ उनतीस। तो अब हम इसका थोड़ा सा इतिहास समझ लेते हैं और आप निकालना भी सीख जाएंगे आसानी से। देखिए फसली वर्ष की शुरुआत किसने की थी? अकबर ने। एक क्वेश्चन आपका यहां से बनेगा कि फसली वर्ष की शुरुआत अकबर ने की थी। अकबर राजगद्दी पर कब बैठे थे? आपको डेट पता होगी हिस्ट्री में, चौदह फरवरी पंद्रह सौ छप्पन। ये अकबर जब राजगद्दी पर बैठे थे चौदह फरवरी पंद्रह सौ छप्पन, उस समय देखिए लिखा हुआ है उस समय हिजरी वर्ष, हिजरी इस्लामिक कैलेंडर का वर्ष कहलाता है। उस समय हिजरी वर्ष कौन सा चल रहा था? नौ सौ तिरसठ।
ठीक है, जिस समय अकबर गद्दी पर बैठे उस समय हिजरी वर्ष चल रहा था नौ सौ तिरसठ। तो उस समय मतलब पंद्रह सौ छप्पन को अकबर ने क्या घोषित किया कि अब से फसली वर्ष कौन सा चलेगा, नौ सौ तिरसठ। पंद्रह सौ छप्पन को नौ सौ तिरसठ फसली वर्ष घोषित किया गया। ठीक है, आपको यही पॉइंट याद रखना है। जिस समय अकबर गद्दी पर बैठे पंद्रह सौ छप्पन में, उस समय हिजरी वर्ष या इस्लामिक कैलेंडर का जो वर्ष है वो नौ सौ तिरसठ चल रहा था। ठीक है, नौ सौ तिरसठवां वर्ष, और उसी वर्ष को नौ सौ तिरसठ को ही आ, क्या घोषित कर दिया गया, कृषि वर्ष कि पंद्रह सौ छप्पन को कौन सा कृषि वर्ष हो गया, नौ सौ तिरसठ। ठीक है, पंद्रह सौ छप्पन में नौ सौ तिरसठवां कृषि वर्ष। ठीक है, अब जब पंद्रह सौ सत्तावन आएगा तो कृषि वर्ष कौन सा हो जाएगा, नौ सौ चौंसठ। ठीक है, पंद्रह सौ अट्ठावन आएगा तो कृषि वर्ष नौ सौ पैंसठ। इसी तरीके से कृषि वर्ष आगे बढ़ता जाएगा। ठीक है, अब निकाला कैसे जाता है, बड़ा आसान है। देखिए हमने यहाँ पे एक ये लिखा हुआ है कि जो नौ सौ तिरसठ कृषि वर्ष, ठीक है, पंद्रह सौ छप्पन में शुरुआत की गई, तो नौ सौ तिरसठ, ध्यान से समझिए, पंद्रह सौ छप्पन से कितना पीछे है, पाँच सौ तिरानवे वर्ष। ठीक है, पाँच सौ तिरानवे वर्ष पीछे चलता है। कृषि वर्ष कितना पीछे चल रहा है, पाँच सौ तिरानवे वर्ष। बहुत आसान हो गया। अब इस समय वर्ष कितना चल रहा है, दो हज़ार बाईस। ठीक है, कृषि वर्ष कितना पीछे चलता है, हमने यहाँ पे बताया आपको पाँच सौ तिरानवे वर्ष। पंद्रह सौ छप्पन में से नौ सौ तिरसठ माइनस किया तो पाँच सौ तिरानवे वर्ष पता चल गया कि कृषि वर्ष पीछे चलता है। अब वर्तमान में दो हज़ार बाईस चल रहा है तो इससे हम लोग पाँच सौ तिरानवे माइनस करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि वर्तमान में फसली वर्ष कितना चल रहा है, चौदह सौ उनतीस। ठीक है, तो आप इस नंबर को याद रख सकते हैं कि अगर फसली वर्ष निकालने के लिए कहा जाए तो आप पाँच सौ तिरानवे नंबर को याद रखेंगे। आपको करना क्या है, जो भी सन चल रहा है इस समय वर्तमान में, तो उससे आपको पाँच सौ तिरानवे घटा देंगे तो आपको पता चल जाएगा फसली वर्ष इस समय कौन सा चल रहा है। लेकिन एक बात बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आपको ध्यान रखना है। क्या चौदह सौ उनतीस फसली वर्ष अभी चल रहा है, लेकिन अभी हमने बात की कि फसली वर्ष कब समाप्त हो जाएगा, तीस जून में। तो एक जुलाई से सन दो हज़ार बाईस ही रहेगा, लेकिन एक जुलाई से कौन सा फसली वर्ष शुरू हो जाएगा, चौदह सौ तीस। ठीक है, तो आपको पाँच सौ तिरानवे तो घटाना है। ठीक है, वर्तमान जो कैलेंडर वर्ष है उसमें से आप पाँच सौ तिरानवे घटाएंगे तो फसली वर्ष मिल जाएगा आपको। लेकिन ये फसली वर्ष जो चौदह सौ उनतीस आया घटाने पर, ये एक जनवरी से तीस जून तक ही रहेगा। क्यों? क्योंकि हमको पता है कि जो कृषि वर्ष है वो तीस जून को क्या होता है, समाप्त हो जाता है और एक जुलाई से नया कृषि वर्ष शुरू हो जाता है। तो भले हमने पाँच सौ तिरानवे माइनस किया, हमको चौदह सौ उनतीस मिला, ठीक है, लेकिन ये चौदह सौ उनतीस एक जनवरी से तीस जून तक के लिए सही है। ठीक है, एक जनवरी दो हज़ार बाईस से तीस जून दो हज़ार बाईस तक तो चौदह सौ उनतीस सही है। ठीक है, लेकिन अगर जुलाई दो हज़ार बाईस में पूछा जाए तो हमको पता है कि जुलाई में नया फसली वर्ष शुरू हो जाता है, तो वो हो जाएगा चौदह सौ तीस, ठीक है। तो इस तरीके से इसे आप समझ सकते हैं। तो बिल्कुल तो बिल्कुल संक्षेप में बता दें, जो भी वर्तमान वर्ष चल रहा हो उससे आपको पाँच सौ तिरानवे माइनस करना है तो आपको फसली वर्ष मिल जाएगा। बिल्कुल एक लाइन में जो वर्तमान वर्ष चल रहा है उसमें आप पाँच सौ तिरानवे वर्ष माइनस करिए तो फसली वर्ष मिल जाएगा। क्यों? क्योंकि फसली वर्ष पाँच सौ तिरानवे वर्ष पीछे चलता है, ठीक है। फसली वर्ष आपको मिल जाएगा। अगर जनवरी से लेकर जून तक की बात हो रही है तो फिर फसली वर्ष वही हो जाएगा जो पाँच सौ तिरानवे माइनस करने पे आया है। अगर जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में पूछा जाए तो आप क्या कर दिया जाएगा, उसमें एक जोड़ दिया जाएगा या नया फसली वर्ष शुरू हो जाएगा। धन्यवाद।